Today we are discussing a company founded by Wadia group during eighteen century. जी हाँ, अठारहवीं सदी से ये कंपनी चल रही है। अठारह सौ बानवे में इसका यहाँ पे स्टार्ट हुआ था बिजनेस एंड तब से अभी तक देखते हैं वन थर्टी ईयर्स का ह्यूज एक्सपीरियंस है। तो कंपनी में हमने गिरावट में भी माल उठाया है, वो मैं आपसे अब शेयर करूँगा अपना लाइव पोर्टफोलियो। एंड वीडियो आपने अभी तक लाइक नहीं किया हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मेरी कोशिश रहती है वीक में कम से कम एक swing trading का स्ट्रेटजी मैं अपने आपसे शेयर करूँ थ्रू यूट्यूब, ताकि जिन लोगों ने मेरा diamond membership यहाँ पे ज्वाइन नहीं कर रखा है उनको भी पता चल सके। Diamond membership पे still you can enjoy seventy percent discount. Description में कॉन्टैक्ट नंबर है, पता कर सकते हैं। अपने हाई से देखते हैं तो लगभग अभी भी ये बाईस चौबीस परसेंट के डिस्काउंट पे हमें यहाँ पे मिल रहा है और अपने लो से देखते हैं तो केवल दो सौ रुपये ऊपर है, यानी लगभग पाँच से छः परसेंट। पी वैल्यूएशन है फिफ्टी टू का, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एफ एम सी जी में हम पी वैल्यूएशन सबके पचास साठ के अराउंड ही देखते हैं। डिविडेंड यील्ड काफ़ी अट्रैक्टिव है, शायद ही कोई कंपनी होगी जो कि मार्केट लीडर हो एंड एक मल्टी बैगर शेयर हो जहाँ पे डिविडेंड यील्ड हमें लगभग पाँच परसेंट के आसपास देखने को मिलता है। R O R O and R O C is also very attractive forty six का। अभी कुछ टाइम पहले ही आई थिंक थर्सडे या फ्राइडे में ही हमने शेयर को सेल किया था थर्टी थ्री एट्टी में, क्योंकि एक महीने में चार्ट इसका हम देखते हैं अप डाउन अप डाउन रहता है, लगभग तैंतीस सौ के राउंड आता है, फिर तैंतीस सौ अस्सी चौंतीस सौ के राउंड जाता है। तो आई थिंक ये अट्ठाईस अप्रैल की बात होगी, तैंतीस सौ अस्सी तक गया था, तो हमने सेवेंटी नाइन में सेल किया था। तो वापस से हमें डिस्काउंट मिला तो हमने तीन परसेंट डिस्काउंट पे यहाँ पे माल खरीद लिया है। क्योंकि इस टफ सिचुएशन में जैसे मार्केट में हम देख रहे हैं, मार्केट में कोई रिटर्न नहीं बनाए पिछले छः आठ महीने में, चाहे हम निफ्टी की बात करते हैं या शेयर्स की। हालांकि पर्टिकुलर शेयर्स कुछ अच्छे खासे भी चल चुके हैं बीस तीस चालीस परसेंट का, लेकिन वहाँ पे एक रेंज बाउंड ही मार्केट है, उसमें से काफ़ी शेयर भी रेंज बाउंड ही है। अगर छः महीने में हम ये भी देखते हैं तो अच्छा खासा यहाँ पे डाउनफॉल ही देखने को मिला है। तो इस टफ सिचुएशन में अगर हमें तीन चार परसेंट भी एक F M C G market leader से मिलता है कम से कम रिस्क लेके, तो मेरे हिसाब से वो ओके टाइप रिटर्न है। कोई हमें यहाँ पे ज़्यादा लालच नहीं करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। फाइव ईयर्स में हम देखते हैं तो पी वैल्यूएशन पहले भी लगभग फोर्टी फाइव फिफ्टी के अराउंड था, अभी भी फिफ्टी के अराउंड है। तो कोई ऐसा नहीं है कोई हम ऐसा शेयर ले रहे हैं जो कि वैल्यूएशन काफ़ी हाई हो चुका है, जो कि और शेयरों में हम देख रहे हैं। तो ज़्यादा हम प्रॉफिट के बारे में बात यहाँ नहीं करेंगे, लेकिन पाँच सालों में अगर हम यहाँ देखते हैं प्रॉफिट और सेल्स क्या बढ़ा है, तो पाँच साल पहले नाइन थाउजेंड करोड़ का यहाँ पे सेल्स था एंड प्रॉफिट था लगभग नौ सौ करोड़ का, जो कि अब लगभग अठारह सौ करोड़ है एंड तेरह सौ करोड़ का यहाँ पे सेल्स है। तो नेट प्रॉफिट में यहाँ पे अच्छा खासा जंप है लगभग हंड्रेड परसेंट का एंड सेवेंटी एटी परसेंट जंप है सेल्स में। तीन साल का अगर हम देखते हैं एवरेज ग्रोथ यहाँ पे प्रॉफिट ने दिखाया है ट्वेंटी थ्री परसेंट का एंड सेल्स ने दिखाया है टेन परसेंट का, लेकिन शेयर बिल्कुल भी नहीं चला है फोर परसेंट, यानी फोर परसेंट तो हमें एक सेविंग अकाउंट में भी आज की डेट में मिल जाते हैं। पिछले तीन सालों में अगर हम एच डी एफ सी, कोटक या I D F C, Yes bank में भी रखते तो चार पाँच परसेंट हमें एवरेज रिटर्न वहाँ पे भी मिला है। तो कोई रिटर्न इसने बना के नहीं दिया है तीन सालों में। एक साल में तो हालांकि यहाँ पे अच्छा खासा नुकसान हो रहा है, जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट यहाँ पे करके बैठे हैं लगभग चार हज़ार अड़तीस सौ के प्राइस पे।
या अगर हम देखते हैं कंपनी में थोड़ा बहुत कर्जा भी है अट्ठाईस सौ करोड़ का, हालांकि कर्जा ये इंक्रीज हुआ है अभी। तो एक बार हम यहाँ पे देख लेते हैं इंटरेस्ट का कितना खर्चा है इनका। पहले था एक सौ ग्यारह करोड़, जो कि अब इंक्रीज होके हो गया एक सौ चौंतीस करोड़। तो कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है, सौ डेढ़ सौ करोड़ तो इंटरेस्ट इनके लिए एक नेग्लिजिबल है, क्योंकि यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो दो हज़ार एक सौ सत्तावन करोड़ का अच्छा खासा ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। मार्जिन भी देखते हैं तो सिक्सटीन परसेंट का मार्जिन ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में भी हमें देखने को मिलता है। मैनेजमेंट की सैलरी अगर मैं यहाँ पे आपको बताऊँ तो अच्छी खासी मैनेजमेंट यहाँ पे मिनिमम सैलरी ले रहे हैं ओनली ट्वेंटी फाइव करोड़ का, आउट ऑफ कंपनी एक्ट जो सीलिंग है टू फिफ्टी करोड़। तो ढाई सौ करोड़ में से केवल यहाँ पे पच्चीस करोड़ की सैलरी दिखाता है कि मैनेजमेंट को ट्रस्ट है यहाँ पे कंपनी के ग्रोथ प्रोस्पेक्टस पे। तो इसीलिए आप चाहे तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं धीरे धीरे। मैंने इन्वेस्टमेंट करी है, मैं भी अपना लाइव पोर्टफोलियो शेयर करूँगा। अगर ये और नीचे जाएगा तो हम यहाँ पे और ख़रीदारी करेंगे। अगर यहाँ पे देखते हैं एफ आई आई ने यहाँ पे पिछले तीन चार क्वार्टर में देखते हैं तो थोड़ा थोड़ा सा माल अपना डिक्रीज किया है। डी आई ने देखते हैं तो पिछले तीन क्वार्टर में अच्छा खासा माल डिक्रीज किया है, साढ़े ग्यारह परसेंट से लगभग आठ परसेंट हो गया है। और हालांकि इन दो क्वार्टर में देखेंगे तो लगभग चार परसेंट का माल यहाँ पे किसी ने बेचा है बड़े प्लेयर ने। पब्लिक की होल्डिंग देखेंगे तो यही चार परसेंट का शेयर पब्लिक ने खरीदा है। अब इसके पीछे की सच्चाई मैं आपको दिखा देता हूँ। डी I की बात करते हैं तो डी I पिछले तीन क्वार्टर से लगातार माल बेच रही थी, सॉरी एल I C, और यहाँ पे उन्होंने स्टेक अपना जीरो कर लिया। जी हाँ, सवा पाँच से four point five eight, then four percent, then zero. तो क्या एल I C ने पूरा माल यहाँ पे साफ़ कर लिया है, सारा माल बेच दिया है? जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब हम डी पब्लिक के अंदर अगर देखते हैं ध्यान से तो एल I C ने यहाँ पे फोर पॉइंट एट फोर परसेंट का स्टेक खरीदा है। तो यहाँ पे जो एल I C का स्टेक डिक्रीज था वो यहाँ पे एल I C ने स्टेक खरीदा है, जिसकी वजह से पब्लिक में फोर परसेंट का यहाँ पे इजाफा हमें देखने को मिल रहा है। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, देखा जाए तो यहाँ पे एल I C ने स्टेक बढ़ाया है, जो कि पहले फोर परसेंट था अब फोर पॉइंट एट फोर है। तो एल I C का भी अच्छा अच्छा खासा ट्रस्ट बना हुआ है कंपनी पे। तो यहाँ पे गिरावट में मैं तो माल खरीदूंगा, अगर आपने अभी तक नहीं खरीदे तो आप अपने एनालिसिस करने के बाद इसमें माल खरीद सकते हैं। अब मैं आपको अपना वो दिखा देता हूँ कि जो इसमें मैंने बाइंग करी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे बत्तीस सौ सत्तर पे यहाँ पे हमने बाइंग करी है। आई थिंक थर्सडे या वेनसडे हमने सेल किया था एंड फ्राइडे के दिन हमने यहाँ पे बाइंग करी है बत्तीस सौ सत्तर में। तो ज़्यादा नहीं, ऊपर से अगर देखते हैं तो सौ रुपये का डिस्काउंट हमें मिला है, यानी तीन परसेंट का डिस्काउंट है। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, इस मार्केट के टफ सिचुएशन में तीन परसेंट भी मिलेगा तो वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। कोटक बैंक में भी मैंने कुछ टाइम पहले प्रॉफिट बुकिंग करी है, हालांकि उसके बाद वो चल चुका है, लेकिन एच डी एफ सी बैंक और H D F C limited है हमारे पास। अगर कोटक चलेगा तो ऑब्वियस सी बात है H D F C bank भी उसके साथ चलेगा। तो धीरे धीरे हम यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, जैसे जैसे हमें तीन चार पाँच परसेंट आता है। अब वो टाइम हमें यहाँ पे जल्दी नहीं मिलेगा आने वाले छः आठ दस महीने में कि जब हम यहाँ पे दस बारह पंद्रह परसेंट के लिए एक शेयर को आराम से पोर्टफोलियो में रखते हैं, क्योंकि जैसे ही हमें वहाँ पे पाँच छः परसेंट का प्रॉफिट आएगा हम होल्ड करेंगे, वापस से मार्केट उसको नीचे ले आएगा। ऐसा पिछले छः आठ महीने से यही ग्राफ हो रहा है। तो तीन से चार परसेंट का प्रॉफिट आएगा तो हम धीरे धीरे यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, ऐसी मेरी स्ट्रेटजी है। वीडियो आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए।